Hello everyone, welcome back to my channel Rajora dress designs. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये एक गाउन की कटिंग और स्टिचिंग। ये मैंने फुल घेर वाला अम्ब्रेला गाउन बनाया है और ये जो गाउन मैंने बनाया है वो एक पुरानी साड़ी से, मतलब साड़ी यूज़ नहीं की हुई थी लेकिन थी वैसे ही घर पे रखी हुई साड़ी, तो उस साड़ी का यूज़ करके मैंने ये गाउन बनाया है। तो इसके साथ आप किसी भी कलर की मैचिंग की कोई भी लेगिंग या फिर प्लाजो वेयर कर सकते हैं, साथ ही आप इसके साथ मैचिंग का कोई भी दुपट्टा ले सकते हैं। तो इस गाउन को बनाने के लिए मैंने साड़ी का यूज़ किया है और साड़ी के नीचे फिर ये थोड़ा सा पतला कपड़ा है तो इसके लिए मैंने लाइनिंग भी यूज़ की है, क्योंकि साड़ी का जो कपड़ा होता है वो हमारा पतला ही होता है। तो इसको यूज़ करने के लिए मैंने चार मीटर लाइनिंग ली थी और ये जो हमारी साड़ी है वो है। तो जो हमारा मतलब लाइनिंग है वो हम धो के यूज़ करेंगे, धोने के बाद प्रेस कर लेंगे, उसके बाद ही हम लाइनिंग का अच्छे से यूज़ करेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने साड़ी इसको इस तरीके से बिछाया और ये मैंने मेज़रमेंट लिया है। तो जो फ्रॉक है, जो गाउन है, उसकी टोटल लंबाई हम बावन इंच तैयार करेंगे। योक चोली पार्ट हमारा पंद्रह इंच होगा। शोल्डर जो कंधी होती है वो हम बारह इंच रखेंगे। चेस्ट हमारा चौंतीस इंच और कमर हमारा उनतीस इंच है, ट्वेंटी नाइन इंच। तो बाजू का मैंने अलग से मेंशन किया हुआ है, इसमें मैंने नहीं दिखाया। तो ये देखिए साड़ी मैंने आपको दिखा दी है और ये है अब लाइनिंग। तो लाइनिंग को धो के प्रेस मैंने कर ली और फिर इसको हम कटिंग करना शुरू करेंगे। तो ये देखिए लाइनिंग को प्रेस करने के बाद इसकी श्रिंकेज वगैरह है वो सारी निकल चुकी हैं। और सबसे पहले हमने जो साइड में से कपड़ा हमारा उरेब है, कहीं से कपड़ा तिरछा होता है तो उसको स्केल के हेल्प से हम एक दूसरे से ऐसे स्केल से लाइन लगा के अच्छे से मिला के कट कर देंगे, क्योंकि जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वो अच्छा नहीं है और वो टेढ़ा मेढ़ा है। और अब हम लंबाई तैयार लगाएंगे निशान। जो हमारी तैयार लंबाई है योक की चोली की वो सोलह इंच है, पंद्रह इंच है, तो हम सोलह इंच निशान लगाएंगे। एक इंच हमारा मार्जिन में जाएगा, आधा इंच हमारा कमर की साइड से जहाँ पे हम फ्रॉक है जो गाउन घेरा स्कर्ट बनेगा वो अटैच करेंगे घेरा, और आधा इंच हमारा ऊपर की साइड आ जाएगा। तो ये निशान लगा के सीधा मैंने इसको कट कर लिया। और इसमें हम फ्रंट और बैक दोनों अलग-अलग कट करेंगे, क्योंकि चेस्ट साइज थोड़ा ज़्यादा है, मतलब वैसे ज़्यादा नहीं है लेकिन कपड़े के जो अर्ज है वो कम है। तो ये थर्टी फोर साइज़ का हमारा बनेगा। और कपड़े को हमने ऐसे डबल फोल्ड किया है। आप चाहें तो दो ऐसे ऐसे पीस कट करके फोर फोल्ड में एक साथ कट कर सकते हैं, लेकिन मैंने ये अलग-अलग कट किया है। और ये देखिए मैंने शोल्डर का निशान लगाया था छः इंच पे, सात इंच पे हम आर्म होल का निशान लगाएंगे, क्योंकि एक इंच आर्म होल, पौना इंच या एक इंच हमारा एक्स्ट्रा होता है। फिर इन निशानों को आपस में मिला देंगे। यहाँ पे हम साढ़े आठ इंच चेस्ट का निशान लगाएंगे और कमर का हम सवा सात इंच पे निशान लगा देंगे। अब शेपर फट्टे से हम इन निशानों को आपस में मिला देंगे। फिर जितना भी आपको मार्जिन रखना है दो से ढाई इंच का, उतना मार्जिन रख सकते हैं और फिर मिला देंगे निशानों को। एक ही मैंने एक इंच पे निशान लगाया और एक मैंने डेढ़ इंच पे निशान लगाया है। और फिर जितना हमारा आर्म होल की जो हमने लेंथ ली थी उसकी लंबाई में से हाफ कर देंगे।
और उसके बाद हमने आर्म होल को शेप कर देना, शेप दे देनी है आर्म होल की। अब हमने जो डेढ़ इंच वाला निशान है उसी से शेप दी है। अब हमने जो पौने इंच पे या वन इंच पे जो भी निशान लगाते हैं आप, उस निशान की हम शेप कर देंगे। फिर यहाँ पे कमर की साइड से हम एक या डेढ़ इंच ऊपर की साइड करेंगे और फिर जो हमारा फोल्ड वाला हिस्सा है जहाँ से हमने फोल्ड कर रखा है वहाँ तक हम ऐसे राउंड में मिला देंगे। ये निशान हम इसीलिए लगाते हैं क्योंकि जब हमारा गाउन बन जाता है तो वो नीचे की साइड नहीं लटकेगा। अब हमने जितनी नेक की चौड़ाई रखनी है वहाँ से चौड़ाई रखेंगे और फिर शोल्डर स्लोप कर देंगे। उसके बाद हमने एग्जैक्ट जो निशान लगाए हैं उन निशानों पे इसकी कटिंग कर देंगे और ये हमारा बैक पार्ट तैयार हो चुका है कट होके। सेम इसी को फिर हमने अलग से कट करना है, जो दूसरा कपड़ा है उसके ऊपर रखेंगे और फिर हमने इसको बैक पार्ट के साथ फ्रंट पार्ट भी कट करना है। तो जो निशान लगाया है वो हम फ्रंट पार्ट के लिए रखेंगे, बाकी पीछे वाला निशान पार्ट है उसके ऊपर हम बैक का जो लिख के साइड में रख देंगे कि ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। इसकी हम शेप दे देंगे जो हमने एक इंच पे निशान लगाया था। तो ये हमारे लाइनिंग के ऊपर जो हमारा जो तैयार है चोली उसकी कटिंग हो चुकी है, जो हमने कटिंग करनी थी। अब हम साड़ी के ऊपर कटिंग करेंगे। तो साड़ी के ऊपर कटिंग करने के लिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है जो अलग कलर का है वो मैंने साइड में निकाल दिया। पल्ले का जो कपड़ा था उसको हम साइड में निकाल देंगे और फिर कपड़े को बराबर बिछा के देखेंगे। तो ये मेरा इक्वल से जो साइड में से जो जहाँ से चेस्ट है वहाँ से कम पड़ रहा था, तो मैं सेम जैसे हम मैंने कपड़े के ऊपर जो लाइनिंग के ऊपर कटिंग की थी सेम उसी तरीके से हम इसकी जो मेन कपड़े के ऊपर कटिंग करेंगे अलग अलग पार्ट। तो ये देखो दोनों पार्ट मैंने एक दूसरे के ऊपर रख लिए हैं, लाइनिंग को मेन कपड़े के ऊपर, और फिर हम इसको कच्चा कर देंगे। तो ये मैंने हाथ से कच्चा किया है, आप चाहें तो मशीन से भी कच्चा कर सकते हैं, लेकिन मैंने हाथ से किया है। अब हम जो हमारा सेकंड काम है ये बनने के बाद, उसके बाद हम नेक बनाएंगे, गला। तो नेक की चौड़ाई मैंने ढाई इंच रखी है और लंबाई मैंने सात इंच, तो साढ़े छः इंच। तो ये हमारा फ्रंट नेक बनेगा और जो मैं जो बैक नेक बनाऊंगी वो मैं थोड़ा उसका साइज़ कम रखूँगी। तो नेक बनाने के लिए आप पेपर पेस्टिंग, बुकरम या किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। मैं पेपर पेस्टिंग यूज़ करती हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल कपड़े से भी फिनिश कर सकते हैं और एक पट्टी से, तो उससे इतनी फिनिशिंग नहीं आती जितनी इससे अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है, इसलिए मैं पेपर पेस्टिंग यूज़ करती हूँ। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है और अब हम बैक पार्ट कट करेंगे। तो बैक पार्ट की लंबाई मैंने पाँच इंच रखी है, जो चौड़ाई है वो ढाई इंच रखी है। चौड़ाई हम हमेशा सेम रखते हैं, लंबाई हमारा डिफरेंस में होती है। अब इसको भी हम गोलाई में कट कर देंगे। मैंने बैक और फ्रंट दोनों नेक को राउंड में ही कट किया है और फिर इसको कपड़े के ऊपर बिछा के ऐसे पेस्ट करके चिपका देंगे। ये मेरी पेस्टिंग जो है, पेपर पेस्टिंग जो मैंने यूज़ की है, ये चिपकने वाली है, तो आप चाहें तो ये भी यूज़ कर सकते हैं और सिंपल बुकरम भी यूज़ कर सकते हैं। अब इनको ऐसे बीच में से फोल्ड करेंगे और छोटे-छोटे नोच लगा देंगे, जिससे हमें नेक लगाने में आसानी होगी।
अब हमने जो कपड़ा है हमारा मेन उसको लेंगे और फिर नाखून से ऐसे थोड़ा सा स्क्रैच कर देंगे इसके ऊपर, जिससे अच्छे से निशान बैठ जाए। और जो हमारा चोले का पार्ट है उसको भी बीच में से थोड़ा सा कट करेंगे। तो ये देखिए हमने नेक को उल्टा रखना है और जो हमारा कपड़ा है उसको हम सीधा रखेंगे और फिर नेक को अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने नेक को सिलाई लगा के अटैच कर लिया है और फिर हमने इसको बीच में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके साइड में निकाल। अब इसमें हम छोटे छोटे कट लगाएंगे और फिर अंदर की साइड पलट देंगे और उसके ऊपर हम प्रेस कर देंगे। आप चाहें तो प्रेस भी कर सकते हैं और इसके ऊपर टॉप स्टिच भी कर सकते हैं। तो मैंने इसको प्रेस किया है और टॉप स्टिच से भी फिनिश हो जाता है अच्छे से। तो ये देखिए हमारा बैक और फ्रंट पार्ट दोनों तैयार हो गए हैं। अब हमारे नेक तैयार हो चुके हैं। तो ऊपर से हम कंधे अटैच करेंगे, शोल्डर यहाँ से अटैच कर देंगे और उसके बाद हम इसके साइड में फिटिंग कर देंगे। ये मैंने इसकी फिटिंग कर दी है और फिटिंग करने के बाद इसको ऊपर हम प्रेस कर लेंगे, जिससे जो हमारी फिटिंग है वो अच्छे से बैठ जाएगी। तो देखिए मैंने इसकी अच्छे से फिटिंग कर दी है और इसके ऊपर मैंने प्रेस भी कर ली है। तो अब हम इसके लिए बाजू तैयार करेंगे। तो ये बाजू तैयार करने के लिए हम कपड़े को ऐसे फोर फोल्ड करेंगे और बाजू की लंबाई हमने थोड़ी ज़्यादा ही रखी है इसमें। तो ये हमारी टोटल तेईस इंच की बाजू तैयार होगी और डेढ़ इंच का हम इसके लिए मार्जिन रखेंगे। तो सबसे पहले हम ट्वेंटी थ्री इंच पे तेईस इंच पे निशान लगा लेंगे, उसमें डेढ़ इंच प्लस करके साढ़े चौबीस इंच पे हम निशान लगाएंगे और फिर इसको कपड़े को एक्स्ट्रा को कट कर लेंगे। और अब हमने ऊपर से तीन इंच पे निशान लगाना है, क्योंकि तीन इंच से हमने जो बाजू की शेप है वो देनी है। तो ये यहाँ से हमने जो तीन इंच का निशान लगाया था, यहाँ पे हम जितना भी हमारा चेस्ट होता है उसका फोर्थ हिस्सा करके उसमें से आधा इंच माइनस करके निशान लगाना होता है। मोरी मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और आर्म होल के निशान को यहाँ पे मोरी तक इस तरीके से शेपर पट्टी से निशान लगा देंगे और फिर उसके ऊपर हमने गोल जो ऊपर वाली गोलाई है उसकी शेप दे देंगे और एग्जैक्ट निशानों के ऊपर से हम कटिंग कर देंगे। अब हमने जो निशान लगाए हैं एग्जैक्ट उनसे कटिंग कर देंगे उनके ऊपर से और फिर फ्रंट आर्म होल के लिए थोड़ी सी जो हम शेप देते हैं वो थोड़ी सी हम शेप दे देंगे। तो ये हमारी बाजू की कटिंग हो चुकी है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले हम ऐसे इस तरीके से कपड़े को रखेंगे, फोल्ड करेंगे और फिर हमने बाजू के ऊपर जो निशान लगाया था उनको थोड़ा डार्क कर लेंगे सिलाई करने के लिए। तो ये शेपर पट्टी से जब हम निशान लगाते हैं बाजू के अंदर तो ये बहुत अच्छी फिटिंग आती है बाजू की। तो ये मैंने इसको सिलाई कर ली है। अब हम इसके ऊपर बाजू अटैच कर देंगे। नॉर्मल बाजू अटैच करते सेम उसी तरीके से हमने बाजू अटैच कर दी है। तो ये हमारा ऊपर का जो चोली का पार्ट है वो तैयार हो गया है। और जिसको हमने ऐसे फोर फोल्ड करके जो हमारा फोल्ड है दोनों साइड से उसमें छोटा सा नोच लगा देंगे, जिससे जब इसमें हम घेरा अटैच करेंगे तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट तरीके से अटैच हो जाए। अब हम नीचे के घेरे की जो है वो कटिंग करेंगे। तो कटिंग करने के लिए मैंने डेढ़ मीटर का एक कपड़ा लेके उसको डबल फोल्ड कर लिया। तो टोटल हमारा तीन मीटर के अराउंड ये हमारा कपड़ा हो गया। और इसका घेरा जो है वो मैंने फुल हैवी टाइप का जो गाउन है वो मैंने बनाया है। और फिर इसको हम ऐसे ट्रायंगुलर शेप में बिछा लेंगे, मतलब एक कोने से उठाना है और फिर दूसरे कोने से हम मिलाएंगे तो इसके तीन कोने बन जाएंगे इस तरीके से। तो ये हमारा एक ट्रायंगुलर टाइप से जो त्रिभुज बनता है उस तरीके से एक शेप बन जाएगी और फिर इसकी हम मार्किंग करेंगे। तो अम्ब्रेला में इसी तरीके से होता है। तो ये निशान थोड़ा धुंधला है, दिखाई नहीं दे रहा। ऊपर से लेके मैंने ये दस इंच पे निशान लगाया है और इसको हल्का सा राउंड दिया है। वेस्ट मैंने साढ़े सात इंच रखी है, सवा सात या साढ़े सात मैंने रखी है करीब। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसको फिर लंबाई का निशान लगाएंगे। तो लंबाई हमारी सैंतीस इंच है क्योंकि पंद्रह इंच की हमारी चोली तैयार हो रही है, बावन इंच का हमारा पूरा गाउन है। तो ऊपर से हम देखेंगे तो सैंतीस इंच में दस इंच प्लस करेंगे तो टोटल हमारा बनता है सैंतालीस इंच। तो ये हम साढ़े सैंतालीस इंच के करीब इसके ऊपर पूरे पे निशान लगा लेंगे क्योंकि आधा इंच हमारा पिको में भी जाएगा। और फिर हमने बिल्कुल ऊपर एग्जैक्ट इसको इंच टेप को रखना है, किसी मतलब कैंची वगैरह आप रख लें जिससे ये हिले ना। और फिर गोलाई में हम इस तरीके से शेप दे देंगे जो हमारा घेरा होगा उसके लिए। तो हम अच्छे से शेप देके और बिल्कुल हमें ध्यान रखना है कि शेप हमारी अच्छे से हो और फिर इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो हमें बिल्कुल एग्जैक्ट थोड़े निशान डार्क लगाने हैं जिससे ये अच्छे से हमारी कटिंग हो और आ, मतलब सही फिनिशिंग से कटिंग हो जाए। ये देखिए यहाँ से ऊपर का जो पल्ला दिखाई दे रहा होगा आपको, यहाँ पे हम जॉइंट करेंगे क्योंकि जो हमारा घेरा ज़्यादा है तो उसमें कम पड़ रहा था कपड़ा, तो इसमें हमें थोड़ा जोड़ लगाना पड़ेगा। तो जोड़ लगाने के लिए कपड़ा हमने साइड में से निकाल रहा था, जो हमारा साइड में से कट हुआ है उसी को उल्टा करके हमने रख लिया। और फिर एग्जैक्ट जो हमारे निशान है उसके अकॉर्डिंग हमने इसको कट किया है क्योंकि ऊपर की साइड हमने आधा आधा इंच पौना इंच के करीब एक्स्ट्रा ले लिया है जो हमारा जोड़ में आएगा। अब नीचे का हमारा कंप्लीट हो चुकी है कटिंग। तो अब यहाँ पे जो दस इंच की लंबाई पे और साढ़े सात इंच पे जो हमने निशान लगाया था वहाँ से हम इसको कट कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसको इस तरीके से ऐसे कट कर दिया है। ये हमारा जो नीचे का गाउन का जो घेरा है वो कट हो चुका है। सेम इसी तरीके से हमें लाइनिंग पे भी कट करना है, जैसे हम मेन कपड़े पे कट करते हैं बस लाइनिंग पे थोड़ी सी हमें लंबाई कम रखनी होती है लाइनिंग की, बाकी सेम तरीके से होता है। अब मैंने जो जॉइंट लगाना है उन कपड़ों को इस तरीके से रखा है और फिर इसको हम सिलाई कर देंगे। तो यहाँ पे जो जोड़ है वो मैंने सिल दी है। देखिए उल्टा मैंने कपड़ा रखा हुआ है, सीधी साइड से बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा क्योंकि हम जब इसकी जॉइंट सिलते हैं, जोड़ सिलते हैं तो उस टाइम हमें ध्यान रखना होता है कि जो भी हमारा प्रिंट है या फ्लावर या कुछ भी बना हुआ है उनका फेस एक दूसरे से अटैच होना चाहिए। तो ये देखिए लाइनिंग भी हमारी बन चुकी है और हमने घेरा भी इसका तैयार कर लिया है साइड में से सिलाई लगा के। तो अब हमने क्या करना है, लाइनिंग को सीधा करना है और उसको जो मेन कपड़ा है उसको भी सीधा करना है और उसको एक दूसरे के अंदर इंसर्ट करना है। तो लाइनिंग हमारी अंदर आएगी और जो हमारा लाइन मेन कपड़ा है उसको सीधा करके बाहर की साइड रखेंगे। अब ऊपर की साइड से जहाँ से मैं दिखा रही हूँ यहाँ से हम सिलाई लगा के इसको अटैच कर देंगे। तो वैसे लाइनिंग और हमारा घेरा अलग अलग तैयार होगा, बस अटैच हम इसको साथ में करेंगे। तो ये हमारा घेरा बन चुका है। ऊपर की चोली हमने तैयार कर ही ली थी, तो अब इसके ऊपर हम चोली रखेंगे और साइड में इस तरीके से मैं रख के दिखा देती हूँ। इस तरीके से हम इसको रखेंगे और फिर अटैच करेंगे। देखिए चोली का और घेरे का बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट है, एक दूसरे में जब अटैच करेंगे तो हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब हमने जिस तरीके से ऊपर चोले में छोटे सा कट लगाया था, नोच लगाया था, सेम उसी तरीके से हमने घेरे में लगाना और फिर इसको सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी सिलाई कर दी है। इसी के साथ जो हमारी गाउन की स्टिचिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो ये देखिए बहुत अच्छा कलर है इसका, बहुत अच्छी लग रही है। बस हमारा घेरा जो है नीचे से वो हमें पीको करना है। आप चाहें तो पीको भी कर सकते हैं या फिर आप सिलाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्रेशर फुट चेंज किया है और जो पैटर्न है सिलाई का वो चेंज किया है। प्रेशर फुट का जो नाम है वो ई है और जो सिलाई मैंने चेंज की है पैटर्न का नाम है जीरो एट। तो इसको सिलेक्ट करके मैं इसमें जो नीचे पीको है वो कर लेंगे। अगर आपके पास पीको वाली मशीन नहीं है तो आप सिंपली सिलाई भी कर सकते हैं। डबल फोल्ड करके आप बिल्कुल बारीक सिलाई लगाएं। बस सिलाई करते टाइम हमें खींच के रखना है कपड़ा, तो उससे हमारी जो पीको है वो अच्छे से हो जाती है। तो इसी के साथ ही हमारा गाउन कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए पहन रखा है गाउन, और आप इसको कि, किसी भी प्लाजो के साथ या फिर किसी भी मैचिंग लेगिंग के साथ पहन सकते हैं, दुपट्टा भी इसके साथ वेयर कर सकते हैं। तो इसी के साथ ही हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, कटिंग और स्टिचिंग समझ में आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। Thank you so much watching for this video. और एक चीज़, मैं अपने इस चैनल पे कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो हर हफ्ते डालती रहती हूँ, कुछ ना कुछ कटिंग स्टिचिंग करके। तो प्लीज़ अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट पसंद आता है, कोई भी वीडियो अच्छी लगती है, कटिंग स्टिचिंग में हेल्प होती है, तो प्लीज़ एक बार फिर से मैं बोल रही हूँ कि वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें जब भी आप वीडियो देखें, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू मेरी वीडियो एंड तक देखने के लिए। तो ये देखिए आप बिना दुपट्टे के भी इसको वियर, मतलब जैसे चाहें आप इसको पहन सकते हैं, दुपट्टे के साथ भी और बिना दुपट्टे के साथ भी। Thank you.